नमस्कार। आज फिर मैं आपके सामने एक क्राइम की छोटी सी घटना लेकर उपस्थित हुआ हूँ। ये घटना भी उसी समय की है जब मैं डीआईजी रेंज बरेली था। आज का जनपद है बरेली। लेकिन आज की घटना शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, जो मैंने दो अनाथ बच्चियों के बारे में आपको बताया था और ये भी बताया था कि उनका उनकी सहायता करने के लिए बहुत ढेर सारे जो मित्र लोग हैं, जो किस्सागोई रेगुलर देखने वाले हैं, उन्होंने मदद की पेशकश की थी। बड़ी वाली बच्ची को यानी जूली को, जूली गुप्ता को मोबाइल फ़ोन तो दिला दिया गया। उसके खाता खुलवाने की प्रक्रिया चल रही थी या चल रही है अभी भी। उसमें एक समस्या ये आई कि इसमें नॉमिनी किसको बनाया जाए, क्योंकि वो एक कंपलसरी कॉलम होता है खाता खुलवाते समय कि खाता धारक का नॉमिनी कौन होगा। ये विचार किया गया कि अगर फिर किसी रिश्तेदार को नॉमिनी बना दिया जाएगा तो फिर पैसों की लालच में दूसरा अपराध होगा। फिर बैंक वालों ने ही सुझाया कि साहब एक नियम है कि इस तरह से अनाथ बच्चों या ऐसा जिनका कोई नहीं है तो अनावश्यक किसी दूसरे को उसमें नॉमिनी न बनाएं। गवर्नमेंट उसकी नॉमिनी बनती है, गवर्नमेंट थ्रू एसडीएम और सब डिविजनल मजिस्ट्रेट। एसडीएम साहब से रिक्वेस्ट की गई और वो इस बात के लिए तैयार हो गए हैं। वो प्रक्रिया चल रही है और वहाँ वैसे तो स्टेट बैंक वहाँ की शाखाएं भी हैं और भी बैंक हैं वहाँ पर, लेकिन कुछ उसमें टेक्निकल दिक्कतें थीं। इसकी वजह से एचडीएफसी में वहाँ जो हमारे स्थानीय इंस्पेक्टर हैं जलालाबाद के, वो प्रयास करके, और उनका कहना है आज भी उन्होंने कोशिश की थी और फॉर्म उसके कंप्लीट करके सबमिट किए हैं, और उनका ये कहना है कि कल और मैक्सिमम परसों तक दोनों के अलग-अलग खाते बन जाएंगे और मैं किसी एक का खाता आपको शेयर कर दूंगा। तो आप लोग जो कई बार कल भी आ, किसी ने टिप्पणी की है, किसी ने कमेंट में लिखा है कि अभी तक वो उनके बैंक खाते शेयर नहीं हुए हैं, तो थोड़ा वक्त लग रहा है, इसलिए मैंने सोचा आपको बता दूं कि एक आध दिन में जैसे ही हो जाता है मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। <clears throat> आज की घटना है 27 जुलाई 2021 की 2020 की। थाना है बारादरी। शहर का थाना है। शहर में काफ़ी संवेदनशील थाना है बारादरी और बहुत पुराना थाना है, अंग्रेज़ों के ज़माने का थाना है। वहाँ पर सूफ़ी टोला एक मोहल्ला है, सूफ़ी टोला मोहल्ले के श्री ज़फ़र हुसैन, सन ऑफ़ इंतज़ार हुसैन, ये थाने पर आए। इंस्पेक्टर यानी प्रभारी निरीक्षक कहीं गए हुए थे। तमाम काम इंस्पेक्टर के ज़िम्मे रहते हैं। लॉ एंड ऑर्डर से लेकर क्राइम और और भी तमाम अदालत। उनसे जो डे अफसर थे, जो सब इंस्पेक्टर इंचार्ज उस समय थे, डे अफसर होता है, एक नाइट अफसर होता है, कि अगर इंस्पेक्टर किसी काम से थाने पर उपस्थित नहीं है तो थाने का प्रभार उसके पास होता है और छोटे मोटे सामान्य डिसीजंस वो खुद ले सकता है। बहुत इम्पोर्टेंट डिसीज़न जैसे लाइसेंस लाइसेंस के फॉर्म पे जो पुलिस थाने की रिपोर्ट होती है वो, या फिर चार्जशीट या फाइनल रिपोर्ट लगाने के बारे में जो डिसीज़न है वो तो इंस्पेक्टर ही लेगा। लेकिन रूटीन के तमाम ऐसे काम हैं जो डे अफसर और नाइट अफसर ले सकते हैं। डे अफसर जो मौजूद थे उन्होंने उनसे पूछा कि ज़फ़र साहब बताइए मैं क्या आपके लिए क्या मदद कर सकता हूँ। उनका नहीं साहब मुझे तो इंस्पेक्टर से ही बात करनी है। खैर बैठे रहे, थोड़ी देर बाद इंस्पेक्टर साहब भी आ गए। <clears throat> उसने इंस्पेक्टर को ये बताया कि साहब मेरे, मैं मेरे मकान में पुराने ज़माने के पुराने मोहल्ले, सूफ़ी टोला बड़ा पुराना मोहल्ला है, तो पुराने ज़माने के मकानों में एक एक कमरे, दो दो कमरे हम लोग किराए पर दे देते हैं, जिससे हमारा खर्च चलता है। कुछ दिन पहले, लगभग ढाई से तीन महीने पहले, हमने अपने मकान के दो हिस्से, नीचे का हिस्सा और ऊपर का हिस्सा, दोनों में एक एक कमरे, एक छोटा सा बरामदा, एक किचन, मेक शिफ्ट टाइप का किचन और कॉमन बाथरूम है। नीचे वाले हिस्से में नदीम सन ऑफ हसमतुल्ला और ऊपर वाले हिस्से में जाबिर सन ऑफ अबरार, मोहल्ला गौस नगर, निकट बिजली घर, कस्बा और थाना दातागंज बदायूं।
ये दोनों लोग हमारा पुराना किराएदार खाली करके चला गया था तो ये दोनों लोग आए और उन्होंने कहा कि साहब हमें किराए के लिए रूम चाहिए। जिसमें जाबिर ने कहा कि साहब हम और मेरी, मैं और मेरी पत्नी, हम लोग दोनों लोग रहेंगे, हमें ऊपर वाला रूम चाहिए। उनको कमरा पसंद आ गया और उन्होंने आके कमरा किराए पर ले लिया। उन्होंने जो अपना नाम पता बताया और जो मोबाइल नंबर बताया वो हमने अपने पास नोट कर लिया। हमसे ये गलती हुई कि हमने किराएदारों के वेरिफिकेशन का जो थानों पे फार्म होता है वो नहीं भरा था और न ही स्थानीय पुलिस जो हमारे बीट के कांस्टेबल आते हैं उनको ये सूचना दी थी कि हमने नया किराएदार रखा है। आज सवेरे नदीम जो नीचे रहते थे उन्होंने मुझे आ, सोते से उठाया। उन्होंने कहा साहब ये जाबिर की पत्नी अपने कमरे में मरी पड़ी है। मैं भी भाग के गया। हमने देखा कि जाबिर की पत्नी गुड़िया, जिसको उसने बताया था कि मेरी पत्नी है, इसका नाम गुड़िया है, वो चारपाई पर मृत अवस्था में पड़ी थी। इंस्पेक्टर ने कहा इसमें ऐसी कौन सी बात थी, आप डी अफसर को बता देते, डी अफसर चले जाते। उनका साहब मैं थोड़ा सा डर इसलिए गया कि मैंने वेरिफिकेशन नहीं कराया था और मुझे लग रहा था कि पता नहीं कौन सी बात है और बहुत ज़्यादा जितना उन्होंने पता नोट कराया है उसके अलावा हमारे पास उनके बारे में कोई और जानकारी नहीं है, इसलिए मैं चाह रहा था कि आपसे सीधे बताऊं ताकि आप अच्छी तरह से तहकीकात कर लें। <clears throat> मुकदमा अपराध संख्या उनसे ज़फ़र हुसैन से तहरीर लेके मुकदमा अपराध संख्या सात सौ चौंसठ बटे बीस धारा तीन सौ दो I P C बनाम अज्ञात पंजीकृत कर लिया गया। और फिर वही सारी formalities, dog squad, forensics, cyber surveillance, crime branch सबको बताया गया। शहर की बात थी, सब दस मिनट के भीतर पहुंच गए। डॉग स्क्वाड ने सिर्फ ये इंडिकेशन दिया कि जो भी आदमी ऊपर था वो सीढ़ी के रास्ते नीचे आया है और बगैर मकान के किसी और हिस्से, बजाय मकान के किसी और हिस्से में जाने के सीधे सड़क पर निकल गया। फॉरेंसिक्स वालों को मौके पर चारपाई में वो दुपट्टा जिससे उसकी गर्दन कसी हुई थी, उसके सिवा कोई और भौतिक साक्ष्य नहीं मिला। जॉइंट इंस्पेक्शन पुलिस ने और क्राइम ब्रांच ने, फॉरेंसिक्स ने, इन सब लोगों ने किया। तो वहाँ जो कपड़े, खाने के बर्तन, खाने का सामान, अनाज जो कुछ भी मिला वो यही इंगित करता था कि ये रोज़ कमाने रोज़ खाने वाले लोग हैं।
फिर नहीं समझ में आया कि इस महिला की हत्या क्यों हुई और किसने की और इसका पति कहाँ भाग गया। नंबर लिए गए जो नंबर इसके पति ने लिखाया था किराए पर लेते समय, पत्नी गुड़िया का नंबर, नीचे नदीम का नंबर और बाकी और जो भी मकान मालिक का नंबर, आसपास के और लोगों के नंबर क्राइम ब्रांच ने इकट्ठा किए और वो अपने एनालिसिस के लिए चले गए। उनको जो कुछ भी टावर आईडी, डम डाटा जो कुछ भी उठाना था वो भी ले लिया। भौतिक साक्ष्य कोई मिले नहीं थे। फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी मौके की करा ली गई। <clears throat> जीने पर जो फुटप्रिंट एक आध जिसकी संभावना थी कि ये हत्यारे का हो सकता है या अपराधी का हो सकता है, सिर्फ वो फुटप्रिंट मिले। उसके लिए भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही उसके बारे में था कि ये अपराधी का है कि नहीं है। इसके बाद पुलिस ने जाबिर को ढूंढना शुरू किया कि आखिर जाबिर है कहाँ। जाबिर ने जो अपना पता अपने मकान मालिक ज़फ़र हुसैन को नोट कराया था, वो जाबिर सन ऑफ अबरार, गौस नगर, निकट बिजली घर, कस्बा दातागंज, बदायूं। पुलिस की एक टीम वहाँ पर गई। पुलिस को पहले ऐसा लगता था कि शायद ये पता गलत हो, लेकिन पता बिल्कुल सही था। वहाँ पर जाबिर के परिजन मिले और उन्होंने ये बताया कि साहब ये दो तीन साल पहले घर से चला गया है और कुछ लोगों ने ये भी बताया कि संभवतः इसकी मृत्यु हो गई, क्योंकि उसके बाद कभी ये उलट के घर नहीं आया और न ही इसने घर पे कभी कोई कांटेक्ट किया। जबकि ये शादीशुदा था। इसकी पत्नी और इसके दो बच्चे, उसके पिता जो थोड़ा बुज़ुर्ग हैं, गरीब लोग हैं, वो खुद मजदूरी करके अपने बेटे की पत्नी यानी बहू और उसके दो बच्चों की परवरिश किया करते हैं, लेकिन वो कभी लौट कर नहीं आया। वहाँ पूछा गया कि भाई ये उसके साथ वो किराए पर ऐसे ऐसे रहता था और अपनी पत्नी बताता था उसका नाम गुड़िया है। एक आध दिन की मेहनत के बाद पुलिस टीम को ये पता लग गया कि गुड़िया भी इसी कस्बे की रहने वाली है और वो भी शादीशुदा थी। उसके पति का नाम फरियाद हुसैन था। तीन साल चार साल पहले जब जाबिर यहाँ रह, यहाँ पर रहता था कस्बा दातागंज में, बदायूं में, तो उसके और गुड़िया के प्रेम संबंध हो गए, जबकि गुड़िया जाबिर के उम्र में उसके आधी उम्र की थी। और फिर एक दिन जाबिर और गुड़िया भाग गए।
गुड़िया के घर वालों ने काफ़ी ढूँढने की कोशिश की। उसके पिता का नाम बाबू सन ऑफ नत्थू, वहीं कस्बे में ही का ही रहने वाला था। उन्होंने काफ़ी ढूँढने की कोशिश की रिश्तेदारियों में, लेकिन धीरे धीरे उन्हें भी पता लग गया कि जाबिर उन्हें लेके भाग गया है। ये दोनों भाग के पहले दिल्ली गए। दिल्ली में किसी छोटी मोटी फैक्ट्री में काम करते रहे। फिर उसके बाद वहाँ से भाग के यहाँ चले आए नोएडा। और फिर ये 2020 का वही समय था जब कोरोना काल चल रहा था। ये उसी समय मई जून में दिल्ली से भागे, फिर कुछ दिन नोएडा रुके। फिर जब सब जगह काम इनका, इन्हें कहीं काम नहीं मिला तो ये वापस आ गए बरेली। और बरेली में ये अपना इन्होंने किराए पर मकान लिया। जाबिर रिक्शा चलाने लगा। जाबिर को ढूँढने का प्रयास किया जाता रहा, लेकिन जाबिर मिला नहीं। <clears throat> आसपास के लोगों से जाबिर के बारे में पता किया गया तो लोगों ने कहा कि साहब बहुत आवारा किस्म का आदमी था ये, और यहाँ कई बार लड़कियों से छेड़खानी में या दूसरे पर छींटाकशी करने में कई बार मोहल्ले के लोगों ने उसे मारा पीटा भी था। ये उसकी आदत थी और जब वो लेकर भागा था गुड़िया को तो सबको अंदाज़ा था कि यही लेकर भागा होगा। सात अगस्त को जाबिर को गिरफ्तार कर लिया गया। ढूँढने ढांढने के बाद काफ़ी मशक्क़त के बाद जाबिर गिरफ्तार हुआ। जाबिर से पूछा गया। थोड़ी देर में ही उसने बहुत ज़्यादा रजिस्ट नहीं किया, थोड़ी देर में ही उसने सारी बात बता दी। उसने कहा कि मैं जब यहाँ दातागंज कस्बे में रहता था तभी मेरी इसकी जान पहचान हो गई। बहुत शाह खर्च फैशनेबल टाइप की लड़की थी। उस समय इसने कहा कि मुझे घर में कैद हो के रहना अच्छा नहीं लगता। मैं अगर तुम बाहर कहीं काम कर सको तो मैं तुम्हारे साथ चली चलूँगी। और इसी बात पर यह बात तय हुई, उसका कहना था कि हम लोग बाहर ही रहेंगे, हम यहाँ वापस नहीं आएँगे। वापस आते ही हमें अपने ससुराल में रहना होगा और बहुत बंदिशें हैं, बहुत पाबंदियाँ हैं और बाहर निकलने नहीं देते, बाज़ार जाने नहीं देते और इतना पैसा भी नहीं है कि हम खुद से अपने पति के साथ बाहर कहीं दिल्ली बम्बई घूम आएँ।
मैंने उसको दिलासा दी कि नहीं, हम लोग बिल्कुल दिल्ली में रहेंगे, वो घूमेंगे, ये है वो है, जैसा होता है, और उसे लेके दिल्ली भाग गया। कुछ दिन तो बात सब ठीक ठाक चलती रही। उसके बाद जाबिर ने बताया कि मैंने नोटिस किया कि जब मैं दिन में काम करने चला जाता हूँ तो ये जहाँ पे हम किराए पर रहते थे वहाँ किसी न किसी से इसके संबंध हो जाते हैं, और शाम तक वापस आने में या महीने भर में या महीने डेढ़ महीने में मेरी भी कानों में ये बात चली जाती है कि फ़लाँ से तुम्हारी बीवी के संबंध हो गए। उससे कहता, उससे कहा सुनी होती थी, उसको बताते थे कि गलत है और दिक्कत है, ऐसे नहीं चलेगा, और ये बात नहीं तय हुई थी। तो फिर ये कहती थी ठीक है चलो दूसरी जगह दूसरी जगह रूम ले लेते हैं। उसकी इसी आदत की वजह से पिछले दो साल में छः जगह किराए के मकान को बदला गया। जाबिर का कहना था कि लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आ रही थी। तमाम समझाने के बाद भी जहाँ नया किराए का कमरा लिया वहाँ कोई न कोई उसका प्रेमी हो जाता था। और उसके पीछे जो संभवतः कारण जाबिर ने कहा कि साहब उसके पैसे की जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वो हम अपनी मज़दूरी से नहीं पूरा कर पा रहे थे। उससे जाबिर से ये भी कहा कि ठीक है तू अपने पत्नी और बच्चों के पास चला जाता, क्यों इतनी जलालत मोल ले रहा था कि जगह जगह मकान बदल रहा था फिर भी उसी के साथ रह रहा था। तो जाबिर ने कहा कि साहब मैं वापस नहीं जा सकता था, न मैं वापस जा सकता था न वो वापस जा सकती थी। वापस जाने में फिर वहीं बंध जाने का ख़तरा था और ये भी डर लग रहा था कि हमारे ससुराल वाले भी हमें ढूंढ रहे हैं, कहीं अगर मिल गए तो आ, हमारा भी जीना मुश्किल हो जाएगा। और गुड़िया ये कहती थी कि हमारे वहाँ जाने का मतलब कि मेरे ससुराल वाले मुझे मार देंगे, अब और नहीं निकलने देंगे। तो एक दूसरे की ये ज़रूरत थी कि हम लोग वहाँ नहीं जा सकते थे, इसलिए मजबूरी में साथ साथ रहते रहे। लॉकडाउन में जब जून जुलाई में वहाँ से भागना शुरू किया, मई जून में, वहाँ फिर उसके बाद नोएडा, नोएडा के बाद बरेली, वहाँ इसने किराए पर कमरा लिया। पूरी तरह जब लॉकडाउन खुला, पूरी तरह लॉकडाउन के समय में जो कुछ पैसा इन लोगों ने बचा के रखा था, जो जो कमरा लिया था उसका एडवांस किराया एक महीने का दे दिया और बाकी छोटी मोटी मजदूरी का काम आसपास किया करता था। कहीं छोटे मोटे निर्माण, घर के छोटे निर्माण जो चोरी चोरी हुआ करते थे, उसमें मजदूरी का काम करता था। फिर उसके बाद वो रिक्शा चलाने लगा। एक दिन उसने जब वो शाम को लौट के आया तो ये अपने रूम के बाहर जो कमरा इन्होंने किराए पे लिया था, मोहल्ले के किसी कम उम्र लड़के से बात कर रही थी। उसको देखते ही मेरा खून खौल गया। मैंने इसे बहुत भला बुरा कहा और ये कहा कि अब मेरा चाहे जो हो, मैं वापस दातागंज चला जाऊंगा। तुम्हें रहना हो यहाँ रहो, नहीं तुम, तुमको भी चल के तुम्हारे घर पे छोड़ दूंगा। उस रात उसने बहुत झगड़ा किया और खाना खाने के बाद सो गई। मुझे ये लगा कि ये धीरे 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 हमारे लिए समस्या बनती जा रही है और रात में मैं, मैंने डिसाइड कर लिया था कि अब इसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा और रात में उसकी गर्दन कस के उसकी हत्या कर दी। उसकी इस बात को वेरीफाई किया गया, मोबाइल में जो समय था उससे वो कोइंसाइड कर रहा था और उसको पूछा गया, भाई तुमने मार दिया, तुम्हें कोई अफसोस नहीं? उसने कहा नहीं साहब, मुझे कोई अफसोस नहीं है, यही होना ही था इसका। नई जगह जैसे ही जाते थे, दस पंद्रह दिन नहीं बीतता था, कोई ना कोई मिल जाता था इसे। पैसे भी उससे ले लेती थी, अच्छे से अपने फैशन और अपनी ज़रूरतें पूरी करती थी और लोग हमारे पिता ना मारते थे। इसके बाद उसे गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया और जो भी साक्ष्य सुसंगत साक्ष्य मिले विवेचना के दरमियान, उनके आधार पर 11 अगस्त को आरोप पत्र संख्या चार्जशीट नंबर 420 ऑब्लिक ट्वेंटी न्यायालय में सबमिट कर दिया गया। जाबिर अभी भी जेल में है और ट्रायल फेस कर रहा है। आज की घटना के बारे में जाबिर जिस तरह से सिद्धांतों की बात कर रहा था, बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहा था कि साहब वो बदचलन हो गई थी, फलाना हो गया था, ढिकाना हो गया था, जबकि वो अपनी बीवी बच्चों को छोड़ कर आया था।
जो आदमी खुद बदचलनी के कारण अपनी पत्नी और दो बच्चों को छोड़ आया हो, वो दूसरे पर बदचलनी का आरोप लगाकर उसे मार दे। तो मुझे एक गाना लता जी का है, बड़ा पुराना गाना है, फिल्म का नाम मुझे याद नहीं है, तो गैरों पे करम अपनों पे सितम, ऐ जाने वफा ये जुल्म न कर। आप लोगों ने भी सुना होगा, ये हम लोगों के ज़माने का ही गाना है। तो ये जुल्म किया उसने, सौ फीसदी वो इस जुल्म का जिम्मेदार है। मुझे लगता है कि आप मेरी इस बात से सहमत होंगे और आ, मैं भी, मुझे भी याद आ रहा है, आज मैं भी इस गाने को सुनूंगा और आप भी सुनिए। वो इस पर जाबिर पर बिल्कुल फिट बैठेगा। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।